किन लोगों को पहनना चाहिए लहसुनिया रत्न? जान ले पहनने के नियम, फायदे और नुकसान। ज्योतिष रत्न शास्त्र में कुल नौ रत्न और चौवन उपरत्न का वर्णन मिलता है। हर एक ग्रह का संबंध किसी न किसी ग्रह से होता है। इन रत्नों का धारण कर कुंडली में मौजूद ग्रहों को मजबूत किया जा सकता है। इसी के चलते आज हम आपको लहसुनिया रत्न के बारे में बताने जा रहे हैं। इसका संबंध केतु ग्रह से होता है। तो आइए जानते हैं कि किन लोगों को लहसुनिया पहनना चाहिए, इसको पहनने के नियम क्या और फायदे और नुकसान क्या हैं। बात करें यदि लहसुनिया पहनने के फायदे की, तो ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जिसकी कुंडली में केतु ग्रह की स्थिति कमजोर है, उन लोगों के लिए लहसुनिया फायदेमंद होता है। वहीं जो लोग स्टॉक मार्केट निवेश से जुड़े हुए हैं, उन लोगों के लिए लहसुनिया काफ़ी फायदेमंद माना जाता है। वहीं व्यापार में उन्नति और कमाई के लिए लहसुनिया पहनना लाभदायक होता है और आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए भी लहसुनिया काफ़ी मददगार साबित होता है। इसी के साथ लहसुनिया रत्न धारण करने से धार्मिक और आध्यात्मिक कार्यों में भी रुचि बढ़ने लगती है। वहीं ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मकर और कुंभ राशि के लोगों के लिए लहसुनिया पहनना बेहद शुभ होता है। वहीं कन्या, वृषभ, मिथुन और तुला राशि के लोग भी इस रत्न को धारण कर सकते हैं। हालांकि कोई भी रत्न धारण करने से पहले किसी विद्वान और ज्योतिष की सलाह लेनी बहुत जरूरी है, वरना अशुभ परिणाम भी आपको मिल सकते हैं। इसी के साथ यदि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार माने तो मेष, सिंह, धनु और मीन राशि वालों को लहसुनिया पहनने से बचना चाहिए। इसके अलावा काल सर्प दोष या कमजोर हृदय वाले लोगों को भी इस रत्न को धारण करने से बचना चाहिए। बात करते हैं इसे पहनने के नियमों की। देखिए, रत्न शास्त्र के अनुसार कम से कम छह से सात रस्ती का लहसुनिया ही धारण करना चाहिए। वहीं लहसुनिया धारण करने के लिए विशाखा नक्षत्र और मंगलवार का दिन शुभ माना जाता है। रत्न धारण करने से पहले गाय के दूध और गंगा जल से उसकी शुद्धि कर लेनी चाहिए और चांदी में लहसुनिया पहनना आपको शुभ परिणाम दे सकता है। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी और जानकारी के लिए आप देखते रहिए NEXT9SPIRITUAL। तब तक के लिए धन्यवाद।